हेलो दोस्तों मेरा नाम में मुहमत सभीक आप देख रहे हैं अमडी पलस दोस्तों आज हम इस वीडियों में बात करेंगे हमा जून का पासवर्ड हम भोल जाते हैं तो उसको अपना पासवर्ड पॉर्गोड कैसे करें अजय करें चलिए दोस्तों अपने ब्रावजर में चलते हैं अपना ब्रावजर ओपन कर लेंगी दोस्तों उसके बाद है कि गूगल ओपन कीजिए और गूगल में टाइप कीजिए गूगल में टाइप कीजिए अमेजोन इसके बाद सीधा आपको अमेजोन की वेबसाइट आगे अमेजोन इंडिया आप यहां पर ठीक कीजिए आपको सीधा आपके अमेजोन के हॉम पेज पर लेकर आजाएगा अब जो आप देख रहे हैं यह अमेजोन का हॉम पेज है दोस्तों अब इसमें दोस्तों आपको लोगिन पेज पर जाना है लोगिन पर जाने के लिए दोस्तों आपको यहां पर क्लिक करना है आप देख र हई मों लोगिन तो हमकर नहीं सकते कूंके हमारे पासवाड यह थै क्लिकquito है मर्या lesson दोahh दोस्तो हमें फॉर्चोर पासवर्ड क्लिक करना देख सकते भोर्वाड पासवार लिखा हुए हमें यहां लागत दो स्टो मैं आपटना जोना मुबाल ठालता हूँ कि अब तस तो यह हमारा मुवाल नमर हो गया आपको आप पे इक कांटीन्यु पे क्लिक कर रहे होगां चाहि है कि कांटीनिट प्लेक कर दिए हमने कि आप दोस्तों यहां पर देखें दो आपस्वर्ड और एक आरा है साइन भी टंपरेरी कोड़ इसकी पासवर्ड दोस्तों इसका मतलब है आप यहां पर न्यू पासवर्ड क्रेट कर सकते हैं मतलब जो पासवर्ड डाल दोगे पासवर्ड हमेसा उस पासवर्ड डाल के आपका लोगिन हो जाएगा आपको आप यहां से अगर पासवड़ करेंगे तो आपको जो है अकाउंट जो हो जाएगा लेकिन पासवड़ सेट नहीं होगा अब से जैसे कि फिर से आप दूसरे मुबाल में लोगिन करना चाहेंगा दूसरे लेप्टाप या केम्पूडर में तो अगर दोस्तों यहां पर आपका अगर इमेल आड़ी लगा हुआ है तो आपके इमेल आड़ी पर पासवड़ आएगा अगर इमेल आड़ी नहीं लगी हुई है तो आपके मुबाल नंबर पर पासवड़ आएगा तो हमारी तो इमेल आड़ी लगी हुई है तो देख लेते हमारी email id पे password आया है की नहीं चलिए देख लेते हैं अभी हमें इस पेस को छोड़ना है कि इस password को नगोपी कर देता हूं और उसके बाद सिधा Amazon पेस पे जाता हूं और यहां पेस को इंटर कर देता हूं कि इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पे इंटर न्यू पास्वड और इंटर री इंटर न्यू पासवड दोस्तों यहां पे पना पासवड डाल देजिए जैसे कि मैं डाल देता हूं और एक्जामपल के लिए अब दोस्तों इसको टाइम मत कीजिए कि मैं क्यों एक्जामपल के लिए डाल रहा हूं आप यह पासवड़ा को नीचे भी डालना है तो आपको save and change फिर क्लिक कर देना है आपको